Dear Students, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग मलेरिया बोखार यानि मलेरियल फीबर को समझेंगे. मलेरिया बोखार एक तरह का infectious disease है जो मलेरिया पैदा करने वाले मच्छर के काटने की वज़ा से होता है. अब ये मच्छर कौन ऐसी चीज किस तरह के सहर ये हमारे शरीर के अंदर inject कर देती है इसको हम लोग डिटेल में समझेंगे ताके हमारी तयारी, नीट की तयारी पलस 12th कलास की तयारी हमारी बहुत ही आसान तरीके से बहुत आसानी से हो सके. तो आईए सबसे पहले हम लोग मलेरिया का जो definition है, मलेरिया फीबर की जो definition है एक दो लाइन में इसको लिख लेते हैं. तो आप लिखिये, malaria fever is an infectious disease, malaria एक संकर्मन रोग है, उसके बाद लिखिये, it is caused by parasites that are transmitted to people through the bites of infected female एनोफिलीज मस्कुईटो. बिल्कुल lay man term में समझिए कि malaria fever एक संकर्मन रोग है, जो malaria पैदा करने वाले मच्छर के काटने से होता है. चलिए, इतनी बात आप जान गए हैं. अब हम उस organism की बात करते हैं, उस parasite की बात करते हैं, जिसके वजह से, जिसके हमारे शरीर के अंदर परवेश कर जाने के कारण, ये malaria जैसे खतरनाक बीमारी हो जाती है, इस malaria से पुरे world के अंदर millions of people हर साल मर जाते हैं. ये बहुत ही खतरनाक बीमारी है, ये कौन से पारासाइट से, कौन सी जिवानू है, कौन सी परजिवी है, जिससे की ये बीमारी होती है, उसको हम लोग समझते हैं, तो देखिए प्लाजमोडियम एक पारासाइट है, ये को पारासाइट कहते हैं हिंदी में इसको कहते हैं परजिवी, परासाइट यानि परजिवी, ऐसे और्गनिजम को कहते हैं, जो बीमारी पैदा करता है, पैथोजन के लेक्चर में आप देख लीचिएगा पैथोजन्स, नामसे एक लेक्चर मैंने रिकॉर्ड करके अभी दो-तीन दिन पहले इस चैनल पे अपलोड किया हूँ, उसको आप जरूर देखें ताके पैथोजन आपको समझ में आ जाए, ये प्लाजमोडियम क्या है, ये तरह का पैथोजन है, जितन किसे कहते हैं, बीमारी पैदा करने वाले और्गनिजम को पैथोजन कहते हैं, ठीक है, तो अब आईए हम मलेरियल पैथोजन की बात करते हैं, प्लाजमोडियम की, प्लाजमोडियम क्या है, कि प्लाजमोडियम एक मेंबर है, इस पूरो जोन्स के, अब ये आप समझें, इस उसमें देखिएगा कि kingdom प्रोटिस्टा, five kingdom of classification का दूसरा नमबर जो है वो प्रोटिस्टा है आप थोड़ा सा एक बार मैं बता देता हूं इवीटिकर ने five kingdom classification का जो concept दिया है उसके मताबिक जितने भी जीव जनतू है उसको पाँच अलग-अलग kingdom के अंदर उसको रखा गया है जिसमें पाँचो kingdom में पहला जो kingdom है वो है मोनेरा है उसके बाद प्रोटिस्टा है फिर फंजाई है फिर जो है फंजाई के बाद planty है उसके बाद animalia है तो उसी पाँचो kingdom में से kingdom है प्रोटिष्टा, इस प्रोटिष्टा में कई ग्रूप अफ और्गनिजम है, जिसमें क्राइसोफाइट से है, डीनोफलेजिलेट से है, युगलोनवाइट से है, स्लाइम मोल्ड से है, और लास्ट में जो है प्रोटोजोन्स है, आप देख लिएगा, उस प्रोटोजोन्स मे कई तरह के कई ग्रूप अफ और्गनिजम है जिसमें एक प्रोटोजोन मिलेगा आपको उस एसपोरोजोन के यह मैंभर है प्लाज्म़ोडियव तब समझ ग expects कि प्लाज्म़ूडियव कि एक एसपोरोजोन है वो ठीक है जो एस्पोरो जोन है और यह जो प्रोटिस्टा जो होता है वो यूनिसेलूलर यूकरियोटिक और जितने भी यूनिसेलूलर यूकरियोटिक और गनिसम्स है उसमें जो है वो सारे के सारे प्रोटिस्टा में रखा गए अब सवाल यह पैदा होता है कि यह यूनिसेलूलर यूकर के absence और purgence के आधार पर cell को दो टाइप में पाटा गया है एक को कहते है प्रोकरियोड दूसरे को कहते है यूकरियोड तो प्रोकरियोड उसको कहते है जिसमें नुकलियस और बाकी और भी membrane bounded intracellular cell organeals नहीं होता है यानि कि जिसमें Mitochondria नहीं होता है नुक्लियस नहीं होता है गौलजी बड़ी नहीं होता है सारे के सारे proph demonic cells होते हैं जैसे bacteria यूकरियोड उस्तरह के होते है में नूकलियस होता है और पहला है पेर पौदे जितने हैं सब के सब उकारियोड से सिर्फ एक बैक्टिरिया है जो कि मोनेरा में आता है वो प्रोकरियोड से तो आप समझ गए कि यह प्रोटोजोन यह प्लाजमोडियम क्या है तो प्लाजमोडियम के सदस्य हैं, ठीक है, तो इतनी बात समझ में आ गई, अब जो है यह प्लाजमोडियम है, खास तोर से, तीन तरह के प्लाजमोडियम आपके बुक के अंदर, NCRT में डिसकस किया हुआ है, वहाँ पे इनलिस्टेट है यह, तो आप यह तीनों को लिख लिजिए, याद कर कर लिजिए, यह तीनों का नाम है, पहला है, प्लाजमोडियम वाइवेक्स, दूसरा प्लाजमोडियम मेलेरी है, और तीसरा है प्लाजमोडियम फालसी पेरम, प्लाजमोडियम वाइवेक्स, बिनाइन टरसीयन मेलेरिया पैदा करता है, प्लाजमोडियम मेलेरी, प्रेवलर मलेरिया भी कहते हैं, पैदा करता है, और यह जो malignant malaria होता है, बहुत ही serious and dangerous type of malarial fever produce करता है, तो इसको आप जो है, note कर लिजिए, इसको लिख लिजिए, NCIT की बूक जरूर पढ़िए, उसमें इसारी चीजे दिया हुआ है, चलिए, अब जो है एक बहुत important जो इसमें चीज है, जो आपको याद रखना है, कि यह जो plasmodium है, इसकी जो infective form होता है, इसकी जो infectious form होता है, इसकी जो pathogenic form होता है, उसको कहते हैं हम esporozoites, यानि plasmodium के कई species हैं, और यह plasmodium की species, जैसे ही मच्छर काटती है, किसी मनुशु को, तो उस मच्छर के लार के जरिये, लार के अंदर चुके यह esporozoites होता है, यानि saliva के अंदर, और saliva आप जानते हैं कि saliva जो है slavery gland के अंदर store रहता है, मतलब यह हुए कि slavery glands के अंदर ही esporozoites store होते हैं, जैसे ही मच्छर काटती है, किसी भी मनुशु को, तो वो esporozoites, जो की infectious form है, plasmodium का, वो हमारे blood के अंदर आ जाता है, जो भी मनुश्य हैं, जिसको भी, यह मच्छर काटती है, malaria वाला मच्छर, उसके blood के अंदर, यह inject कर देती हैं, किस चीज़ को, तो esporozoites को, esporozoites क्या है, plasmodium का infectious form है, malaria पैदा करने वाले parasite का infectious form है, मच्छर के लार के साथ, हमारे body के अंदर परवेश कर गया, blood में आया, और blood में चुके उसको खत्रह, बहुत तरह के उसमें जो है, immunologically active cells हैं, जो उसको खा सकता है, तो इसलिए कि आउता है, कि वो liver के तरफ दोड़ता है, लीवर में अपना जान बचा कर, जो है, लीवर के अंदर पहुंचता है, और लीवर में उसको शांती मिलती है, वहीं अपना घर दोवार बना लेता है, और एक sexual reproduction के द्वारा, एक sexual reproduction के बिदी के द्वारा, लीवर के अंदर ये एसपोरोजवाइट्स अपनी population को increase करता है, जो कि reproduction के जरिये ही कोई भी जीव जनतू, अपना population increase करता है, तो क्या हुआ, मच्छर से एसपोरोजवाइट्स हमारे शरीर के लीवर में बलड के थुरू, बलड से होते हुए, लीवर में पहुँचा, लीवर के अंदर एसपोरोजवाइट्स यानि मलेरियल पारासाइट्स अपना घर दोवार बना लिया, उसके बाद उसमें उसकी population बड़ी reproduction के बीधी दिवार एसेक्सवल reproduction हुआ, और जब एसेक्सवल reproduction उसकी complete हुए, बहुँच जादे population हो गया, तो हीपाइटिक से लीवर के जो सेल्स होते हैं, लीवर जिस सेल्स के बने होते हैं, उसको हीपाइटिक सेल करते हैं, उसको rupture करते हुए, उसमें से बाहर निकल कर, और फिर बलड का जो RBC होता है, बलड में, तीन तरह के सेल्स होते हैं, एक को कहते हैं, RBC, red blood carpuscles, दूसरे को कहते हैं, WBC, white blood carpuscles, तूसरे को कहते हैं, platelets, तो उन टीनो टाइप के जो सेल्स हैं, उस सेल्स का जो RBC है, red blood carpuscles है, यानि अरिथरोसाइटिक जो सेल्स हैं, उस सेल्स में ये दाखिल होता है, सेल्स के अंदर दाखिल हो गया, यानि अरिथरोसाइट में दाखिल हो गया, यानि RBC में दाखिल हो गया, और उस RBC को खाना सुरू करता है, सिद्धी ले मैं टर में आप ऐसे समझें, उसको खाएगा उसका भोजन हो गया वो, वो इस पोरोजवाइट का भोजन क्या हो गया, यह ब्लड सेल्स यानि एरिथ्रोसाइटिक सेल्स यानि आरबीसी, उसको खाएगा खाकर उसको मार देगा, तो इस ब्लड का जो होगे, उस ब्रेकडाउन के फल सोरी तो दो चीज़े बाहर आएंगे, ब्लड के अंदर, दो चीज़े मिलेंगे, एक तो, हीमो जोईन, एक सहर है, एक टॉक्सीन है, that टॉक्सीन इस रिलीज़द फ्रॉम आरबीसी, रप्चाइड आरबीसी, इन्फेक्टेड आरबीसी, ग प्रोक्सीन, विच इस रिस्पॉन्सीबल टॉ प्रोड्यूस, चील और फिवर, चील और फिवर क्या है, कि यह मलेरियल, मलेरिया फिवर का, यह सिंटम आपको दिखेगा, तो यह दो चीज़े याद रखिये, एस्पोरोजवाइट्स, एंड हीमो जोईन, एस्पोरोजवा जो इनका है, यह क्या है, मलेरिया पैदा करने वाला टॉक्सीन है, जो की, आरबीसी, इनफेक्टेड मलेरियल परासाइट के आरबीसी से, यह रिलीज होगा, और उस आरबीसी में, गैमिट भी बन जाते हैं, मेल गैमिट और फिमेल गैमिट, जिसका जिक्र हम, अगले जिक्र करेंगे, पूरी डिटेल में इसकी लाइट सैकिल हम बताएंगे, तो उसमें हम, गैमिटो साइट का जिक्र करेंगे, जो की, इूमन होस्ट के अंदर गैमिटो साइट बलड में बनता है, और बलड के अंदर रहता है, जैसे ही मस्कूइटो काटती है, मच्छर काटत है, malaria वाली मच्छर, तो वो blood meal के जरीए ये gametocytes उसके stomach में चला जाता है, उसके पेट में चला जाता है और उसके पेट के अंदर, यानि ये stomach के दिवार के अंदर, क्या होता है कि वहाँ उसका fertilization होता है, fertilization के फलस्वरूप आप जानते हैं कि zygote बनता है और वो zygote फिर develop हो जाता है infectious form of malarial parasite that is esporozoides, तो ये NCRT का से लिया हुआ है, life cycle उसमें आप देख सकते हैं, एक बार पर लिजिएगा, ताके आपको मेरा lecture समझने में आसानी हो जाए, तो अब क्या है, कि जैसे ही esporozoides हमारे शरीर में पहुँचा, तो ये तीन दू स्टेज को complete करता है, malaria पैदा करने से पहले, दू स्टेज से होते हुए ये malaria पैदा करने वाली ये स्टेज तक पहुँचता है, तो पहले स्टेज को कहते हैं, पीरी अरिथरोसाइटी के स्टेज, पीरी के मतलब होता है, पहले अरिथरोसाइट के मतलब हुआ RBC, यानि RBC में पहुचने से, RBC के अंदर जो एक स्टेज होती है, उसको शुरू करने से, पहले वाला जो स्टेज है, उसको हम कहते हैं, Pre-Earthrocytic Stage यह Pre-Earthrocytic Stage शुरू होता है स्टार्ट होता है कहां से मस्कुईटो बाइट से और कम्पलीट होता है यह entrance in RBC RBC में उसके entrance करने तक इसकी इसका जो है Pre-Earthrocytic Stage कम्पलीट होता है Pre-Earthrocytic Stage में कौन-कौन से सब Stage है तो मस्कुईटो बाइट पलस सेक्स्वल रिप्रोड़क्शन सेक्स्वल रिप्रोड़क्शन के फल सुरूप क्या होगा मल्टिपिलिकेशन आफ ऐस्पोरोजवाइट होगा उसके बाद लिवर सेल्स को से निकल कर और यह RBC में जैसे ही घुसेगा मतलब क्या चीज घुसेगा तो स्पोरोजवाइट इस इनफेक्सियस फॉर्म आफ पलाज्मोडियम RBC में इन्ट्रेंज करने तक जो Stage है वो पिरी अरिथरोसाइटिक Stage में काउंट होता है इसको हम पिरी अरिथरोसाइटिक साइजोगोनी भी काते हैं चलिए उसके बाद में क्या होगा कि अरिथरोसाइटिक Stage स्टार्ट होगी जैसे ही अरिथरोसाइटिक यानि RBC में स्पोरोजवाइट्स इन्टर किया तो अरिथरोसाइटिक Stage शुरू हो गया ठीक है इन्टरिंस के बाद उसमें क्या करेगा कि वो अरिथरोसाइटिक सेल्स के जो Components है उसको खाएगा ये पारासाइट यानि कि इस पोरोजवाइट्स उसको खाएगा उसको damage कर देता है उसका breakdown कर देता है और उसमें जो है एक जो है उसके RBC के अंदर भूशेगा उसकी क्या होगी कि अरिथरोसाइटिक साइजगोनी शुरू होगी यानि कि ये sexual reproduction उसके अंदर इस अरिथरोसाइटिक सेल के अंदर शुरू होगा और बहुत सारा उसके अंदर ये एस पोरोजवाइट्स पैदा होगा और उस एस पोरोजवाइट के पैदा होने के साथ साथ कहा एरिथरोसाइट के अंदर उसमें से एक टॉक्सीन रिलीज होती है जैसे ही रप्चर होगा ये आर्बीसी यानि आर्बीसी फ़टेगा तो उसके बाद क्या होगा उसमें से एक toxin release होगी, इस toxin का नाम क्या है, तो hemozoin जैसे ही toxin release होगी, तो पेसेंट को आएगा fever, जार बुखार, जार के साथ, यानि कि उसको जो है कपकपी वाली जार लगेगी, और पेसेंट ये कहता है कि हमको कंबल उड़ा दीजिए, हमको रजाई उड़ा दीजिए, तो आपके पास यतना भी कंबल रजाई है, सब उड़ा दीजिएगा, तब भी उसको ठंडा लगेगा, चील fever होता है, उसमें shivering होती है, और high fever होता है, और ये जो fever की जो cycle चलती हो, NCRT ने जो लिखा है, मैंने उसी चीज़ को आनोट किया है, कि this fever, high fever, जहाँ हीमोजोईन is responsible to produce, चील and high fever which comes every three to four days, कहीं कहीं किसी किताब में 48 घंटा लिखा है, कि 48 घंटे के बाद इसकी repetition होती है इस fever की, और ये रहता कितना दे रहा है ये fever, तो ये 6 से 12 घंटे तक रहता है, तो ये चीज़ आप समझ जाएए, NCRT ने जो लिखा है, उसी को याद रखिये, तो आप लिखिए, हीमोजोईन is responsible to produce, यहाँ पर टू जो है, टाइपोलोजिकल एरर है, टू छुट गया है, तो आप लिख लिजिए, हीमोजोईन is responsible to produce, seal and high fever, which comes every 3 to 4 days, किसी किताब में 40 घंटा, यानि 48 आवर्स, यानि 2 दिन लिखा हुआ है, और यह fever कितना देर तक रहता है, तो 6 से 12 घंटे तक रहता है, और यह cycle चलती रहती है, तो इस वीडियो में बस इतना ही, बाकी हम इसकी life cycle, दूसरे वीडियो के अंदर हम complete life cycle आपको बताएंगे, जिसमें इसकी life cycle के एक एक component बिल्कुल, एक के लिएर आपको समझ में आ जाएगा, थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो,